जैसे कि आपको पता है, राज्य सरकार द्वारा बड़ी मात्रा में स्कूलों को क्रमोन्नत किया गया है। कई स्कूलें हैं वो माध्यमिक में या सीधे ही उच्च माध्यमिक में क्रमोन्नत हुई है। तो क्रमोन्नत होने के बाद में माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर से उसकी संबद्धता यानी एफिलिएशन के लिए क्या क्या प्रोसेस रहेगा और ये काम आपको इसी साल अनिवार्य रूप से करना है, क्योंकि जो भी विद्यालय क्रमोन्नत होता है उनको माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से मान्यता लेनी पड़ती है। उस, उसके अभाव में आप दसवीं या बारहवीं के जो भी स्टूडेंट हैं उनके बोर्ड के फॉर्म है वो नहीं भर पाएंगे। तो इसके लिए क्या प्रोसेस रहेगा मैं आपको पूरी जानकारी डिटेल में दूंगा। तो सबसे पहले आपको जैसे जो भी नव क्रमोन्नत माध्यमिक या उच्च माध्यमिक विद्यालय है वो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की संबद्धता यानी एफिलिएशन के लिए कैसे करेंगे, तो सबसे पहले एक लिंक दिया हुआ है B S E R exam dot net, इस पर आपको क्लिक करना है। मैं आपको पूरा प्रोसेस भी बता दूंगा। वहाँ क्लिक करने के बाद में registration for affiliation for new user, इस पर आपको क्लिक करना है। यानी आप एज ए न्यू यूजर, आप यानी नए यूजर के रूप में आप यहाँ क्लिक करेंगे, अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे और जो भी आवश्यक सूचनाएं हैं वो भर करके आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। तो आपको लॉगिन और पासवर्ड स्क्रीन पर दिखाई देंगे और जिसको आपको भविष्य में प्रिंट करके रखना है, सेव करके रखना है। उसके बाद में जैसे ही आप लॉगिन और पासवर्ड आपको प्राप्त हो जाए, उस लॉगिन पासवर्ड से आपको पुनः प्राप्त करके आपको फिल प्रपत्र जो भी कक्षा दसवीं या प्रवेशिका से संबंधित है उसको आपको क्लिक करना है और जहां आवश्यक सूचनाएं हैं वो भर करके आपको सबमिट करनी है। कौन कौन से डॉक्यूमेंट विशेष रूप से आपको आवश्यकता होगी, तो सबसे पहले तो जो सूचनाएं या डॉक्यूमेंट की आवश्यकता होगी, सबसे पहले विद्यालय का क्रमोन्नति आदेश, जो भी विद्यालय आपका क्रमोन्नत हो वो आदेश, जो भी डायरेक्टर महोदय का या जहाँ से भी आदेश आया वो, भवन के ब्लू प्रिंट का नक्शा सत्यापित प्रति, आपके जो भी बिल्डिंग है स्कूल विद्यालय भवन उसका एसडीएमसी या संस्था का पंजीयन प्रमाण पत्र, एसडीएमसी सदस्यों की सूची प्रमाणित प्रति और शाला प्रदान के नमूना हस्ताक्षर, ये सामान्य जो डॉक्यूमेंट्स है। अब इसमें से कुछ फॉर्मेट भी मैं आपको बता दूंगा किस तरीके से होंगे। और उसके बाद में ये सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद में आपको पुनः स्कूल एफिलिएशन जो लिंक है उस पर आपको आना है और प्रिंट कंफर्मेशन लेटर डाउनलोड करना है, और जिसके बाद आपको सात अंकों का जो भी विद्यालय कोड प्राप्त होगा और उस कोड की सहायता से बोर्ड के फॉर्म भरने के लिए आपको विद्यालय के लेटर पैड पे विद्यालय कोड का उल्लेख करते हुए आपको पासवर्ड प्राप्त करना है। और पासवर्ड प्राप्त करने के लिए आपको B S E R dot P W D at Gmail dot com या इस पर तो मेल करें, या I T शाखा के जो फ़ोन नंबर है zero one four five two six three two eight six five, इस पर आपको संपर्क करना है। तो जैसे ही यहाँ से आप संपर्क करेंगे आपको जो भी सात अंकों का कोड तो प्राप्त हो जाएगा, आपको पासवर्ड प्राप्त हो जाएंगे। अगर मान लो किसी के पासवर्ड फॉरगेट हो गए हैं तो भी आपको यही तरीका है, विद्यालय के लेटर पैड पे आपको इस ईमेल पे या मोबाइल नंबर पे आपको संपर्क करना है। अब मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि बोर्ड की साइट पे जाएंगे तो यहाँ आपके सामने स्कूल एफिलिएशन पोर्टल, ये एक पोर्टल है। यहाँ जैसे लॉगिन और पासवर्ड से आपको रजिस्ट्रेशन अगर लॉगिन करना है, लेकिन अगर आप पहली बार हैं तो आपको यहाँ न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। वो भी कैसे करना है मैं आपको बताऊंगा, कौन कौन से डॉक्यूमेंट होंगे। और इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी कि आपको कब भरना है तो आपका विद्यालय क्रमोन्नत श्रेणी में आदेश होने के दो माह के भीतर आपको ऑनलाइन प्रपत्र भरना है, अन्यथा एक हज़ार रुपये की आपको विलंब शुल्क देना पड़ सकता है। इसके अलावा कुछ और इम्पोर्टेंट बातें हैं कि बोर्ड कार्यालय द्वारा इक्कीस नौ दो हज़ार बीस से स्थायी और अस्थायी दोनों प्रकार के अलग अलग आवेदन की प्रक्रिया के स्थान पे पहले क्या होता था कि पहले अस्थायी मान्यता ली जाती थी, अब उसकी जगह एक बार में ही आवेदन की व्यवस्था शुरू की गई है। तो आपको पूर्व में क्रमोन्नत श्रेणी में जो भी शुल्क वगैरह अगर आपने जमा कराया हुआ है तो आप सीधे ही स्थायी मान्यता ले सकते हैं। अब इसके अलावा डॉक्यूमेंट्स वगैरह है तो जैसे अतिरिक्त विषयों के लिए अगर आवेदन करना है तो सशुल्क शिक्षा विभाग के आदेश की कॉपी सहित, यानी अगर फैकल्टी आपके सैंक्शन हुई है तो आपको डायरेक्टर महोदय का जो भी आदेश वगैरह होगा उसको साथ में लेकर के ऑफलाइन आवेदन करना है। और नाम, स्थान, वर्ग या माध्यम या परिवर्तन हेतु आवेदन कैसे करें तो इसके लिए भी सशुल्क प्रार्थना पत्र के साथ में ऑफलाइन आवेदन करना है। और कितना शुल्क है तो जैसे राजकीय प्रवेशिका वरिष्ठ उपाध्याय और आवासीय क्रमोन्नत विद्यालयों को आवेदन शुल्क कितना करना है तो राजकीय आवासीय प्रवेशिका उपाध्याय विद्यालयों को शुल्क के रूप में अट्ठाईस हज़ार रुपये के साथ में ऑनलाइन आवेदन करना है। विलंब शुल्क इसमें देनी है। और अगर मान लो विद्यालय द्वारा ऑनलाइन सशुल्क गलत श्रेणी या कक्षा हेतु प्रपत्र भर दिया है या पूर्व में ऑफलाइन भी प्रेषित कर दिया था तथा पुनः ऑफलाइन भी ऑनलाइन भी कर दिया है तो गलत जो भी आवेदन होगा वो निरस्त कर दिया जाएगा। और भी कुछ इंपॉर्टेंट जो फॉर्मेट्स मैं आपको बता रहा था कि सीसीटीवी कैमरे की उपलब्धता, तो इस तरह का आपको फॉर्मेट अपलोड करना पड़ेगा कि प्रमाणित किया जाता है कि विद्यालय का नाम, पता वगैरह। मैं सुरक्षा की दृष्टि से सभी कक्षा कक्षों में पर्याप्त संख्या में सीसीटीवी कैमरे चालू हालत में लगे हुए हैं और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर द्वारा आयोजित विभिन्न या सभी परीक्षा हेतु उक्त सभी सीसीटीवी कैमरे का उपयोग निर्बाध या निःशुल्क उपलब्ध कराने के लिए विद्यालय बाध्य रहेगा। इस तरह के संस्था प्रदान के साइन से ये एक तो सीसीटीवी कैमरे का फॉर्मेट आपको करना है। इसके बाद में शाला प्रदान का प्रमाणीकरण है, वो भी आपको करना है कि मैं जो भी शाला प्रधान होंगे प्रमाणित करता हूँ कि विद्यालय का नाम यहाँ लिखना है, नियमित रूप से संचालित है और हमारे विद्यालय द्वारा राज्य सरकार और बोर्ड द्वारा निर्धारित मान्यता या संबद्धता नियमों की पूर्ण रूप से पालना की जा रही है। अनियमितता पाए जाने पर बोर्ड और राज्य सरकार विद्यालय के विरुद्ध नियमानुसार कार्रवाई हेतु स्वतंत्र होंगे। तो ये इस तरीके से संस्था प्रधान के साइन, मोहर वगैरह और मोबाइल नंबर वगैरह अंकित करके आपको ये फॉर्मेट है वो अपलोड करने पड़ेंगे। और भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें, जैसे मान लो आपके ये पुराना आदेश है कि बोर्ड से नवीन संबद्धता प्राप्त करने हेतु या पूर्व में संबद्धता प्राप्त सभी विद्यालयों के लिए जो निर्देश है तो इसमें वही है कि आपको स्कूल एप्लीकेशन पोर्टल पर जाकर के आपको फॉर्म भरना है और जो भी निर्धारित शुल्क वगैरह है वो देना पड़ेगा। और जो आदेश या जो भी डॉक्यूमेंट साथ में लगेंगे उसमें क्रमोन्नति आदेश, राज्य सरकार शिक्षा विभाग क्रमोन्नति या ब्लू प्रिंट का नक्शा, विद्यालय का जो भी नक्शा है वो, विद्यालय संस्था प्रदान का पंजीयन प्रमाण पत्र, प्रबंधन समिति के सदस्यों की सूची, खास करके जो निजी विद्यालय है, और राज्य सरकार द्वारा प्रदत्त यूडाइस कोड, ये यूडाइस कोड आपको यहाँ एंटर करने पड़ेंगे। विद्यालय संस्था का छात्र संख्या के अनुरूप सिंगल सीटेड फर्नीचर उपलब्धता प्रमाण पत्र ये भी आवश्यक है। और इसके अलावा अगर विद्यालय निजी है तो सुरक्षा की दृष्टि से पर्याप्त संख्या में सीसीटीवी कैमरे लागू है तो वो प्रमाण पत्र, और अगर कोई पूर्व में शुल्क वगैरह बाकी है तो वो ये सारा डिटेल्स आप देख लें। ये बोर्ड की साइट पे सारे निर्देश वगैरह सारे यहाँ से पढ़ें और फॉर्म भरने से पहले पूर्व नियमों या एफ को भली भांति अवलोकन कर लें। तो ये तो हो गया कुछ इंपॉर्टेंट बात निर्देश वगैरह। अब जैसे आप बोर्ड की साइट पे जाएंगे और आपको प्रोसेस करना है, मैं आपको सिर्फ डेमो बताऊंगा क्योंकि हमारे ऐसी कोई आवश्यकता नहीं, लेकिन कई साथियों का कमेंट था कि इस संबंध में जानकारी दी जाए। तो यहाँ registration for affiliation new user, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको ये आगे जो भी सूचनाएं हैं वो भरनी पड़ेगी। तो यहाँ आप ध्यान रखें कि एक तो सभी नवक्रमोन्नत राजकीय और गैर राजकीय यानी निजी और सरकारी विद्यालय हेतु संबद्धता हेतु ऑनलाइन आवेदन करना अनिवार्य है। सभी नवक्रमोन्नत राजकीय गैर राजकीय विद्यालयों को माध्यमिक प्रवेशिका, उच्च माध्यमिक, वरिष्ठ उपाध्याय के लिए पृथक पृथक रजिस्ट्रेशन करना होगा और अतिरिक्त विषय के लिए प्रपत्र ख में स्थायी और अस्थायी संबद्धता हेतु ऑफलाइन आवेदन करना पड़ेगा। राज्य के सभी मूक बधिर दृष्टिहीन विद्यालयों हेतु संचालित सभी विद्यालय बोर्ड कार्यालय में संपर्क कर आवेदन करें और ऑर्डर नंबर में जिला शिक्षा अधिकारी द्वारा जारी मूल आदेशानुसार वर्तमान का क्रमोन्नति आदेश और उसके साथ क्रमोन्नति आदेश में जारी विद्यालय की क्रम संख्या आदि लिखा कर ये सारे डिटेल्स आपको करना है। निजी विद्यालय में सीसीटीवी कैमरे चालू हालत में लगे होने चाहिए और बोर्ड द्वारा उपयोग में लिए जा सकते हैं, इसका भी प्रमाण पत्र संलग्न करना पड़ेगा। और आपके विद्यालय के एक से अधिक क्रमोन्नति आदेश हुए हैं तो सर्वप्रथम जो क्रमोन्नति आदेश जारी किया वो लिखें और बाकी के सारे जो भी आदेश उसकी एक स्कैन करके एक पीडीएफ बनाएं जो कि अपलोड करनी है। और उसके बाद में ऑर्डर डेट में वर्तमान क्रमोन्नति आदेश दिनांक लिखें और आवेदन में कोई त्रुटि रह गई हो तो शुल्क जमा कराने से पूर्व पुनः रजिस्ट्रेशन कर सही आवेदन कर सकते हैं। अब यहाँ से जैसे एप्लीकेशन फॉर रजिस्ट्रेशन, तो यहाँ नवक्रमोन्नत विद्यालय है या पूर्व क्रमोन्नत जो पूर्व में सशुल्क प्रपत्र का प्रेषित कर चुके हैं उनके लिए, या वर्चुअल पंजीयन, तो यहाँ से जैसे नवक्रमोन्नत सेलेक्ट कर दिया क्योंकि ज़्यादातर विद्यालय नवक्रमोन्नत होंगे। अब टाइप ऑफ स्कूल में गवर्नमेंट है या प्राइवेट, मान लो जैसे आपका विद्यालय सरकारी है और वो उसकी आपको मान्यता लेनी है, जैसे आठवीं तक था आप दसवीं में आ गया तो अपग्रेडेशन ऑर्डर है, तो आपको यहाँ जो भी आदेश क्रमांक है वो सारे यहाँ आपको एंटर करने हैं। आदेश की तारीख है आपको यहाँ से एंटर करनी है, तो जो भी आपकी तारीख है जिस तारीख को आपका विद्यालय है वो क्रमोन्नत हुआ है तो वो तारीख आप यहाँ से सेलेक्ट कर लें। मैं सिर्फ आपको डेमो बता रहा हूँ। उसके बाद में प्रिंसिपल का नाम आपको यहाँ से प्रिंसिपल का जो भी नाम है वो आपको यहाँ एंटर करना है। इनके मोबाइल नंबर है, आपको मोबाइल नंबर एंटर करना है, तो जो भी आपके मोबाइल नंबर है वो आप एंटर करें। और उसके बाद में स्कूल का ईमेल आईडी है तो ईमेल आईडी भी आपको यहाँ से एंटर करना है स्कूल का, और प्रोसीड पर क्लिक करना है। जैसे ही प्रोसीड पर क्लिक करेंगे आपको लॉगिन आईडी और पासवर्ड स्क्रीन पर दिखाई देंगे, उनको आपको भविष्य में सुरक्षित रखने के लिए उसको प्रिंट करना है। उसके बाद आगे का जो भी प्रोसेस होगा, मैंने आपको बताया कि आपको डॉक्यूमेंट्स सारे जो भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स है यहाँ से जैसे ये प्रपत्र फॉर टेंथ क्लास ये भरना पड़ेगा लॉगिन पासवर्ड आपको प्राप्त होने के बाद में। उसके बाद में जो भी डॉक्यूमेंट्स है, क्रमोन्नति आदेश है, ब्लू प्रिंट है, एसडीएमसी मेंबरों का है सर्टिफिकेट वगैरह, शाला प्रधान के हस्ताक्षर, प्राइवेट स्कूल है तो कैमरा का सर्टिफिकेट वगैरह, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने पड़ेंगे। और अपलोड करने के बाद में उसके बाद में आपको सात अंकों का है वो विद्यालय कोड प्राप्त होगा जो फॉर्म भरने का काम आएगा। उससे पहले आपको फॉर्म जैसे हो जाए आपको पासवर्ड प्राप्त करने के लिए ईमेल भरना है, ईमेल करना है और या जो आईटी शाखा के फ़ोन नंबर इस पर आपको संपर्क करना है। और जैसे ही आपको ये मिल जाए तो मुख्य परीक्षा का आवेदन करना है तो उसके लिए आपको विद्यालय कोड और पासवर्ड प्राप्त होने के बाद में आपको स्कूल प्रोफाइल अपडेट करना है। स्कूल प्रोफाइल किस तरीके से अपडेट करेंगे वो मैं अगली वीडियो में बता दूंगा। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी थी कि आपको अगर भी आपका भी विद्यालय अगर नवक्रमोन्नत है तो आपको किस तरीके से उसके लिए जो भी मान्यता का फॉर्म है वो किस तरीके से ऑनलाइन भरना है और हाथों हाथ आपके ये सारा काम हो जाएगा क्योंकि सारा सिस्टम ऑनलाइन है। तो ये थी महत्वपूर्ण जानकारी, आशा करता हूँ आपके लिए उपयोगी रहेगी। तो इसी तरह की अपडेटेड जानकारी के लिए चैनल पर बने रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।